स्टोरी टाइम E.N.D.I. उत्तरब्रदेश का स्टोरी टाइम मैं रादक हूँ और मैं चंचल और हम कहानियों की रंगी दुनिया में रहते हैं चलो हमारे साथ हेलो बच्चों सबके फेज शाइन कर रहे हैं जिससे ये पता लग रहा है कि आपको भी स्टोरी टाइम का इंतजार है तो चलो फिर आज एक नई स्टोरी सुनते हैं स्टोरी का नाम है पूर हिपो बच्चों यहां पूर हिपो का मतलब बेचारा हिपो से है बच्चों ये तो जानते ही हो कि हिपो इस अ बेग एनिमल लेकिन वो पूर कैसे हो गया ये राज तो इसी स्टोरी में है तो इसके लिए क्या करना होगा लिसन क्याफुली सुनो लॉंग एक इंस फॉरेस्ट में बहुत सारे जानवर एक साथ रहते थे लेकिन सभी जानवरों को उस जंगल में बहुत सारी प्राब्लम्स पे फेस करनी पड़ती थी मस्किटोस, वास्प, बीज और मैनी अधर इंसेक्ट वुट टॉबल देम और अनिमल्स अपने को प्रोटेक्ट करने के लिए कुछ नहीं कर पा रहे थे दे वर फेलिंग वेरी हेल्पलिस ऐसी प्राब्लम्स सभी अनिमल्स इसलिए फेस कर रहे थे because at that time none of the animals had a tail सभी अनिमल्स इस बात से बहुत दुखी रहने लगे थे One thing that was pretty good was that the lion had a tail जानते हो ना टेल का क्या काम होता है एक दिन एक monkey ट्रे पर बैठा था and the lion was eating flesh कुछ मक्या बार बार lion को डिस्टरब कर रही थी lion अपनी टेल से उनको उड़ा दे रहा था और अराम से flesh खाने में बिजी था The monkey was watching the activity of the lion very carefully monkey को लग रहा था कि अरे वाह ये king lion के पास जो टेल है ये तो बहुत यूसफुल है king lion तो टेल से सभी इंसेक्स को भगा ले रहे हैं The monkey became very surprised The monkey went to the jungle and called all the animals He told about the lion's tail to all अब सभी animals सोचने लगे काश हमारे पास भी एक टेल होती All the animals discussed the usefulness of the tail तभी monkey ने कहा चलो चलो हम king lion के पास चलते हैं और उनसे अपनी problem discuss करते हैं He is our king and he will surely solve our problems तभ रहस ने कहा Yes, yes, let's go We have to tell our problems to the lion All the animals went to the lion सभी animals को एक साथ अपनी तरफ आते देख King lion surprise हो गया उसने अर्चर ऐसे का क्या हुआ, तुम सब अचानक यहां कैसे क्या बात है तभी monkey ने कहा King lion, we are very upset सारे insects हमें बहुत ज़्यादा परिशान करते हैं We can't do anything So please do something to solve our problem King lion को भी feel हुआ कि animals को तो वास्तों में बहुत बड़ी problems face करने पर रही है And being a king, I have to solve their problems King lion ने सभी जानवरों से कहा I will do something for you परिशान मत हो, अभी तुम सब जाओ After some days, king lion ने decide किया that he would open a tail shop for the animals King lion made an announcement सुनो, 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 सभी animals ध्यान से सुनो हमारे king lion ने हमारी problem solve करने के लिए एक decision लिया है Our king will set up a tail shop in the jungle जिसे भी tail की need है वो king lion से अपने लिए tail खरीद सकता है One can buy a tail and also get it fixed on their bodies by the doctor of the jungle क्योंकि हमारे king ने tail fix करने के लिए जंगल के doctor को भी instruction दे दिया है After the announcement, all the animals became very happy और सभी आपस में बात करने लगे अरे वाँ, ये तो बड़ी खुशी की बात है King lion जिन्दाबाद announcement सुनने के बाद जंगल के animals अपनी अपनी need आपस में शियर करने लगे The monkey said Oh, it's so amazing We will get our own tails मैं तो सबसे लंबी पूँच लूँगा ताकि मैं पेड़ पर भी लटक जाऊं The horse said Wow, it's too good for us मैं तो ऐसी टेल लूँगा Just like broom ताकि सभी insects को भगा सकूँ The zebra said मैं तो अपनी body की matching वाली पूँच लगवाँगा Squirt मैं तो सबसे सुन्दर वाली पूँच लूँगी The fox said I am feeling very relaxed now Don't get late चलो हम शॉप पर चल कर टेल लगवाले और किंग लाइन को thanks भी बोल दे Let's go और लगभग सभी जानवर शॉप की तरफ भागने लगे Monkey, horse, jackal, fox and many other animals stood in a row सभी animals बाहर खड़े होकर अपनी अपनी बारी का वेट कर रहे थे So that they can buy a tail of their own choice सभी animals ने अपने अपने चॉइस की तेल खरी दी और जंगल के डॉक्टर के पास fix कराने के लिए चले गए All the animals were excited to see their new look सभी animals अपनी अपनी पूँच के साथ खेलने में लग गए Because they were feeling very different Unfortunately, Hippopotamus जो की बहुत लेजी था टेल शॉप पर लेट पहुँचा और क्यूं मैं सबसे लास्ट में खड़ा हो गया By the time, his turn came But सभी animals पहले ही सारी अच्छी तेल्स बाई कर चुके थे Now, only a tiny tail was left अब Hippo's छोटी तेल को देख कर बहुत अपसेट हो गया उसे समझ में ही नहीं आ रहा था That, what should he do? He thought that all the tails except the tiny tail had been sold So, he bought the tail and asked the doctor to stick it on his body Doctor ने Hippo की body पर tail stick कर दी But that tiny tail was of no use for the Hippo Insects अभी भी उसे परिशान कर रहे थे जब Hippo other animals को tail का यूस करते देखता तो he felt very bad और अपने laziness पर अफसोस करता But now, he could not do anything All the animals were happy But the Hippo was very sad Because अब Hippo, insects और other animals से बहुत ज़्यादा परिशान हो गया था Now, he decided to leave the jungle After some days, Hippo left the jungle and went to live in water और तभी से सारे Hippos पानी में जाकर रहने लगे तो children, पता लगा Hippo, poor Hippo कैसे बन गया तो इस स्टोरी से हमें एक lesson मिला क्या, always remember That we should never be lazy Goodbye आप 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 के लिएगा